कोशने पैदा होंता है के लर्नर जदो MCQ कॉश्चन सॉल्व कर देने ते गलत जवाबल क्वें चल जान देने उस दा उत्तर है के पावलव दी क्लासिकल कंडीशनिंग नो समझन लिए एक वड़ी उल्जन है ओ उल्जन केड़ी है के स्टिमलस ते रिस्पॉंस जड़े क्लासिकल कंडीशनिंग विच्च वर्ते गये हन उना दे वकवक कंबिनेशन बंदे हन उना नो क्या है टाइपस ऑफ स्टिमलस एंड रिस्पॉंस इन पावलव देन लिखिया है उदीपन आएगा उदीपन ते जवाब दिया किस्मा केडि है कई बारे प्रेशन जा उत्तर विच ए शॉर्ट फर्म दिती हुंदी है इंग्लिश विच है पंजाबी विच है और यह सुजैशन है कि इंग्लिश विच ही करनी चाहिए है कदे भी कोई थियोरी है तो इंग्लिश विच करनी चाहिए है उस्तिया जो टेक्निकल टर्म्स ने क्योंकि translation जो हुंदी है एक थे जो translation किती गई है हो सकता है paper which हो और कोई translation हो वे that is why तो अनू English दे वर्ड पढ़ने ही पहने हैं अनू सौखा की करना है A UCS Unconditioned Stimulus है UCR Unconditioned Response है NS Neutral Stimulus है CS Conditioned Response है CR Conditioned Response है इसनो very बहुत असान किता करना है वो लुकता है इसनो सारे combination दा central word किता है Conditioned Memory Based Strategy नो apply किता करना है मैं की strategy बनाई है कि जेड़ी C है उसनो मैं इस तरह क्यों draw किता है क्योंकि इसनो तोड़ के बड़ी अच्छी जल्दी तरह ना L बन सकता है और L नो मैं learned लिख लिया It means की होया के conditioning, unconditional, जिथे भी शबद आन्देहन C नो मैं इकदम L समझना है और L दा मतलब है learned It means conditioned दा मतलब होया learned बेशको stimulus होए, बेशको response होए बस तुसी C नो L विच जल्दी समझ लेना है अपने दिमार विच पंजाबी विच होएगा, सिख्या होया इसे नाल ही तुलना करके, तुलनात्बक एक method उन्द है इसे नाल ही तुलना करके असी uncondition नो समझ लाँगे और एथे मैं पहला ही जानता है, मेरे दिमाग ने जल्दी जल्दी की करना है सीधा L बना के learned बना लेना है हो दूज़े पासे मेरे को की बचिया unknown मैं इससे तरह लिख लिए unlearned पर unlearned ते not learned विच फरक है, actual एडा meaning जीड़ा है, ओ एन नो तुसी चकना है, बेशक एथो एन नो arrow बना लो, और एथे लिख लो not सी conditioning learned ही रहेगा दूसरा एन नो चक के, जीड़ा इसनों define करने लिए major term है पिछे प्रवाश हमाँ विच भी देख के आए है natural बेशक्स्रेमलास होगे, response होगे तुसी अपनी सुहूलत लिए थे unlearned उन्हों याद रख सक देओ, लेकिन concept unlearned वख रहा है क्योंकि जदो आसी spontaneous recovery या extinction ने principle करने है ओधो unlearning दा concept पावलोव ने देना है new education policy new education policy ने 2020 ने learn शबद ना जोड के किन्या ही terms सानुदितिया हन हाँ बेशक को पहलना तो fundamental theories ने use कीतिया हन for example learn relearn unlearn, learn to learn किते भी not learned नहीं use कीता गया जो की classical conditioning विच मतलब बंदा है so logical trick की हुए कि सारी conditional theory विच देखो classical conditioning है इतमीन classical learning है असी 0L convert जल्दी कर लेना है अन्दे एमनों चक के not learned और जान natural natural response ना जोड देना है पंजाबी विच है नहीं सिख्या होया natural है कुदर्ती रूल नमबर एक trick नमबर एक हुन है दूसरा अगला principle की है logical trick दसरे आहां के जड़े पंज जोडे ने बंदे एक classical conditioning विच नहीं किस तरह समझना है ए principle दूसरा है उतेजना या उदीपनों हमेशा ही जवाब दे संदर और विच समझेया जाना चाहिदा है जवाब नों हमेशा ही उतेजना दे संदर विच समझेया जाना चाहिदा है इट मीज जदो तरह question which answer which stimulus शबद है तो उसनों response दे संदर विच समझना है जे response है तो उसनों stimulus दे संदर विच समझना है ये समझ नहीं आया ता आप एक्जामपल लेके अगे चल दे हम फॉर एक्जामपल तो उसी conditioned stimulus नों जे समझना चौन दे हम फॉर एक्जामपल ता तो हनों याद करना पएगा conditioned response नो conditioned response नो और इना किदा याद करना है सीधा एकदम एल बनाया मैं मैं याद आगया कि learned response इसे तरह जे unconditioned stimulus है जहाँ unconditioned response है इना चो किसे नों याद करना है फॉर एक्जामपल unconditioned stimulus नों याद करना है तो naturally है unconditioned response नो जे unconditioned response नो याद करना है तो unconditioned stimulus दे संदर विच तुन ना करके समझा जाएगा उतुन ना अगी कर दें आपा जिनने वी combination बन दे हैं पावलोफ classical conditioning विच stimulus दे response दे उना नों समझ दे हैं पहला जोड़ा है सावड़े को unconditioned stimulus दे unconditioned response यह थे unconditioned क्यों सब तो पहला रख्या गया क्योंकि जदो theory दिया तिन stages आन याँ पहली stage विच unconditioned stimulus दे unconditioned response ही होंदा है दूसरी confusion एंदी है कि response दा हरववारी slivation ही होंदा है सानू कितना पता लगए कि यह slivation conditioned है जाँ unconditioned है इस दा उत्तर है कि यह जो slivation आया है उत्तर आया है रफ्लेक्स आया है इस दा कारण की है जाँ इस दा समबंध किस stimulus null है वो जानना जरूरी है जेता ओ stimulus unconditioned है तो response unconditioned ही रोईगा ओ कि मैं पता लगएगा नुकता याद करन दा A है कि जे food दिपता गया है मानलो MCQ विच food दा O साड़े cool है मैं थे over dugger के जान बुझ के लिख रहे हैं तुसी एकदम उसनों जो जिदा मैं थे कर रहे हैं पीते तुसी उतना ही कर सकते हो कट कर लिया कट करके साड़े को छोटा ही सबनेया A वाला एक की आया U U दा मेरे कोल आ गया unconditioned दूसना दूखता है जो पहला डिसकस करके आए है N नू इदर लिख लेना है N दा बन गया NOT और C दा पहला ही आसी जान दिया है L इकदम बना लेना है L E A R N E D NOT learned bond bond के दा stimulus दा ते A response दा एथे response है A एथे stimulus है food के दा जेता ओ संबंद जेडा bond है इथे bond लिख लगा है पंजाबी विच्च इसनो संबंद लिख सकते हो जेता संबंद J O N for एथे असी लिख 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 लिया natural मतलब एग जेडा bond जा संबंद है जे natural है की food दा संबंद salivation ना natural है येस उत्तर येस के जदो कोई food आसी देख दे हा प्राइडर सानो पुख लगी हो वे तो food देख दे हा साड़े गोलगपा देख देया मुझ लार्ट आ कपपढंद बिजली दा शॉक लगदा है एकदम हथ जाओ अंग परे हटता है तवे तत्ते तवे नो हथ लगदा है एकदम हथ परे हटता है नक विच एकदम कुछ लगदा है stimulus हुनदा है ते नाली छिक का जान दी है सो यह सारे जेडे बॉंड ने जा रिलेशनशिप है स्टिमुलस रिस्पॉंस दे नेचरल है ज़तो नेचरल हैं आसी सिखे होएं नहीं हैं दूजा नुकता ता वो अनकंडिशन्ड स्टिमुलस ते अनकंडिशन्ड रिस्पॉंस ही होएगा सो इना नो आपस संबंध विच ही समझया जा सकता है तुसी ज़ती नुकता यह अप्लाई करना है कि यू एन सी एदे विच्चों देखना है यू एन है ते नौट लर्न है और यह सी है कला सी है ते वो लर्न है नौट लर्न संबंध नैचिरल संबंध कुदर्ती संबंध अच्छे एही इस्ति परबाशा होईगी उसनू नोट कर सकते हैं यू सी एस अनकंडिशन्ड स्टिमुलस stimulus that naturally again elicit automatic response cause a response without any prior learning उतेजना जो की कुदरती तौरते एक automatic जवाब पैदा कर दी है बिना किसे पूरव सिख्या दे not learning किता सी दे जवाब दा कारण बनदा है जेडा stimulus unconditioned response not learned natural automatic reaction to a stimulus और नहीं आएगा reflexive और involuntary reflexive reflex हमेशा ही पावलोव ना जोड़दा है यही एक theory है जिसना reflex बार बार जोड़दा है reflex theory इससे लिए शाइद इसनों क्या जानदा है शाइद नहीं जुरूर क्या जानदा है reflexive है दूसरा involuntary दूसरा response है इते in involuntary तो अडि इच्छा तो बिना ही रिस्पाνस आगया इच्छा तो बिना ही इच्छा तो बिना ही हट गया हणा गोलगपा देख्या इकदम बन अड़दी इच्छा तो बिना ही आ गया क्यों आख जिखर कर रहा हैं क्योंकि जो Skinner दी थियोरी करनी है, जो Thorndike दी थियोरी करनी है, ओधो यह Voluntarily response बन जाना है, तुसी इच्छा ना response करोगी, की है Unconditioned response नहीं सिख्या, कुदर्ती तौर ते वापरण वाला Automatic जवाब, नेक्स्ट है साड़े कोल, sound of bell ते कोई response नहीं है, लर्न की करना होगी है, Neutral Stimulus, No Target Response, Neutral Stimulus सब तो ज्यादा confuse करता है, क्योंकि यह स्टेजनल संबंदित है, तिन स्टेजिस हैं, बिफोर कंडिशनिंग, मतलग सी आया, बिफोर लर्निंग, फिर दूरिंग कंडिशनिंग, मतल तिन से बेल देंदे हो, ति कोई response नहीं आंदा, ओदो बेल जड़ी है, Neutral Stimulus है, बेल दी जगह ते तुसी टीचर, पावलोफ, क्लैप भी यूज़ कर सक्दा सी, विसल भी यूज़ कर सक्दा सी, बलब भी यूज़ चलो, नहीं कीता है, जोड़ा मर्जी stimulus यूज़ करता स सक्दा सी, जेदा नाल, कोई संबंध, slivation, जा टार्गेट, रिस्पॉंस दा, नहीं है, उन्हीं याद करना दा तरीका देखना है, यह ते साउंड ऑफ वेल में पूरा लिख्या है, कली बेल नहीं हुंदी, साउंड ऑफ बेल ही आना है, की है, जान इसनो तुसी दूसरा लिख सकते हो, बेल टोन, यह भी लिख सकते हो, एस तना भी, ठीक, याद करना दा तरीका देखना है, न्यूटरल स्टिमुलस नो, ए टोन दा एन कड़ लो, एन, न्यूटरल स्टिमुलस, जान साउंड दा एन कड़ के, न्यूटरल स्टिमुलस, न्यूटरल आ गया, नो स्टिम लंट जदो तार्गे लिस्पोंसे नहीं हो दा टढ़ लिस्फॉंस की इस है स्लाइवेशन क्लास लुट तार्गे रिस्पोंस से तार्मिक स्थान ते टार्गे लिस्पोंस कुछ और हो सकता है एंग्लिश तरह विच हर journals ना spelled ना हो सकता है, हज सो एस सिचुएशन दे मताबक target response change होंदा रहेगा, जिसनो असी desirable response भी कहा दिनने हैं, So, neutral stimulus means no target response, target word is very important, क्यों बहुत ज्यादा important है, कारण ए है कि कोई stimulus ऐसा नहीं होंदा, जिसने no response हो भी, अजी कह दिनने हैं, कि no response, नहीं, ऐस तरह नहीं होंदा, stimulus bell जो दो dog नो दिती गई, तो dog ने response दिता है, और dog की response की दिता सी, उसने अपने कनानाल alert हो के bell नो सुनिया, focus किता, attend किता, alert हो गया, सो इस तरह दा question भी पुछा जा सकता है, focus किता, attend किता, alert हो गया, सो यह तर response है, पर ए रिस्पोंस सादा target नहीं है, सादा target slivation सी, slivation उसने नहीं दित था, एसले ए stimulus, neutral stimulus है, पर bell ते response आंदा है, और non targeted है, जा non desirable है, जा undesirable है, जा undesirable response है, जेड़ा के एतने example दिती आ हैं, पर बाशा देख सकते हैं, सपस्ट है, जो असी discuss करके हैं, ओ ही लिख्या होया है, neutral stimulus, NS stimulus, that does not naturally elicit the target response, desired response, एक तक याद कर लेना सौखा रहेगा, बाद विच है, कि हाँ, ओ ही response जड़ा है, but may do so after being associated with the unconditioned stimulus, अन कंडिशन नो देखो, कनी जल्दी में सौल कर लगा, एक यू अन कंडिशन, यू दी ओबना इसी, ओ दी यू बना लेना है, इस तरह, उत्ये, ओ दी फूड दी, ओ दी यू बना इती, इत्ये, यू दी ए लिखके नाल ओबना ले आई, इट मींज ये फूड ओंदा है, ये दो हुंतियोरी पढ़ दे हा, ओ दो बार-बार रेपीट करना है, फूड देना, बैल देनी है, ओ वली गल है, निरपक उतेजना, उतेजना जो कुदरती तोरते निशानना प्रतिक्रिया, इच्छत जवाब नो प्राप्त नहीं कर दी, इति तक सौका है, पर कई वार, दबार-दबार-बार-बार, अन-कंडिशन्ड यू इति लिखिया है, यू दा, एकदम मैं ओब ना लिया, के फूड बन गया, है ना, तुसी इस तरह भी कर सकती हो, के यू नो इस तरह लिख लिया, एदा, एदा करके एदा लिखता, एफ बन गया, फूड याद आ गया, एकदम फूड याद आ गया, इस तरह भी कर सकती हो, फूड ना जुड़े हों, उनते बाद अजेहा कर सकती है, नेक्स्ट है, साधे को कंडिशन्ड स्टिमूलस ते, कंडिशन्ड रिस्पॉंस, थर्ड प्लेस ते इस नो रख्या गया है, क्योंकि असी अनकंडिशन्ड तो कि L बना इसी, ठीक, C की बना इसी? L बना इसी, हुने L दी असी उकदम C बना लेनी है, जिद्धा होंते है, O दा Yω बना लेा है, Yuk दा O बना लेा है, सो L जिद आक्दम C याद कर लिए, C दा मतलब है कंडिशन्ंग तो bell दी L तो learning और L तो conditioning और condition तो फिर learned stimulus, learned response मतलब के stimulus ते response दा bond जदों के संबंध पंजाबी विच जदों learned होवे, सिख्या होवे, natural ना होवे, फूड ना natural सी, बैल ना natural नहीं सी, बैल ना food नो जोड के बार बार फिर एथे पहुंचया जन्दा है, तो इस दी प्रबाशा होएगी, इस से तरह ही, condition stimulus, conditioned response is a substitute, important word है, थियोरी दे नाम भी कही बरी इस तो पुछ लिया जन्दा है, substitute stimulus that illicit पैदा करदा है, the same response in the organism as unconditioned, अन्दा है, इस तरह एक दम आया, मैं सनो food उड बना लिया, food उड, okay, food जिमें पैदा कर सकता है, unconditioned stimulus is, जो food पैदा कर सकता है, जो कोई ओदे नाल ही, उद्दाना response, bell पैदा कर दी है, तब bell उथे, conditioned stimulus हो जाएगी, ये एक विकल्प उतेजना है, जो एक जीव विच ओही प्रतिक्रिया पैदा कर दी है, जिमें के एक बिना शर्त उतेजक द्वारा प्राप्त किता जान्दा है, बिना शर्त उतेजक food, होने इसनों होर याद रखनता तरीका, तुसी रख सकते हो, के bell एक शर्त है, bell दी शर् पे फूड मिलना है, इस तरह भी जोड सकते हो, conditioned response की होईगा, इदे रिष्टे बिची समझना होईगा, the learned reaction, एनी गल सी बास, to a conditioned response, the learned reaction to a previously neutral response, previously है लेकिद, neutral response, presently conditioned response, एक conditioned उतेजना लई सिख्खी प्रतिक्रिया, पिछले निर्पक उतेजना दे लई सिख्खी प्रतिक्रि प्रबाशा माहने, एक conditioned उतेजना लई सिख्खी प्रतिक्रिया, दूसरे तरह समझ सकते है, पिछले निर्पक उतेजना लई सिख्खी प्रतिक्रिया, main word ओ ही है, जड़ा लुपते विच्ट अनुदस क्या है, learn, सिख्खी होई, किन्ने शबद ने वर्ते जान दे, sound of bell लई जान बैल टोन लई, एक केड़े शब्द, लेकिन सब तो important शब्द केड़ा है, neutral, learn करन तो पहला, जदो ओह ही stimulus ना learning हो गई, example, bell चल रही है, ओ condition stimulus हो गया, ते दूसरी तरफ जो stimulus है, unconditioned stimulus, जिज़दा natural, and for unmean, इथे natural हो गया, इथे, ओदा बनालिया में, ओ, repeat हो रहा है, याद हो जाएगा, so, एतिन important terms ने, बाकी terms आसी use कर लेने हा, easy कर लेने हा, for example, artificial stimulus नो, original stimulus नल जोड़के समझ दे हा, पर सारी थियोरी इस नल समझ नहीं आएगी, किते जाके, फस जाओगे, इसलिए ते नुतिन ने, जो term पावलव ने use किती है, ओही समझनिया प भी है, positive देनाल, negative response भी आजानदा है, positive response हो है, जो तो food है, जिदे बाला सी पज दे हा, negative हो है, जिस तो सी पज दे हा, धूर, for example, punishment तो अपने electric shock तो पज दे हा, सो एना विच्चों कोई भी तोड़े MCQ, which question, term आ के question पुछिया जा सकता है, तुसी इस graph नो, sorry, table नो इस से तरह याद कर सकते हो, के condition stimulus, neutral ना उसला संबंध है, condition दा artificial stimulus, एक category बन रही है, just the example, sound of bell है, central idea learned, और दूसरी तरह food है, जो की, एक तो असी, बनाया सी, unconditioned है, एक positive भी हो सकता है, हाँ, negative V हो सकता है, original V है, natural V है, इसलिए शब्द वरते जाने, so, unconditioned mean method, and चक्या, natural संबंध है, पावलोव दा जो experiment सी, ओदे विच इना जे stimulus नो समझना होए तक कीड़ा की सी, पहले नमबर ते, साधे कोल learner कौन है, ये थे dog है, दूसरे नमबर ते, साधे कोल आवलोव है, जो food present कर देने, तीसरे नमबर ते, उनादे assistant ने, जो food present कर देने, चौथे नमबर ते, जिस plate, विच food plate, जिस विच food दिता जानदा सी, वो stimulus है dog लई, चौथा के जिड़ा food दिन्दा सी, वोदे पैरा दी अवाज सी, उने चार एक्जम्पल बार बार तो अन्नू chapter विच टीचर जहां, यूट्यूब ते दिती हैं जान दिया हन, सो एस stimulus 1 हो गया मन लेनिया, इसनो stimulus 2, इसनो stimulus 3, इसनो stimulus 4, इस सारे ही stimulus क्योंकि food जिदो एदे नाल प्रिजेंट कीते जान दी से, food एकदम ओ तो यू मिनों याद आया, unconditioned, जिसनो slivation पैदा हुंदी है, पर food प्रवाइड करन तो पहला 1, 2, 3, 4, इनानाल slivation पैदा नहीं हुंदी, so food प्रवाइड करन तो पहला ए नूटरल स्टिमलस सी, पावलोव और ए भी नूटरल स्टिमलस सी, उनादे assistance, ए फूड प्लेट जिदी पहला डॉग ने नहीं सी देखी, नूटरल स्टिमलस सी, और ए पैर चाप जिदी आवाज खास, जिमें तो आडे मम्मी पापा बारों पता लग जन्दा है, तो आडे मोटर सैकल दी अवाज तो पता लग जन्दा है, हना, तो ए नूटरल स्टिमलस हन, तो जदो ए नूट फूड ना बार बार पेश किता जन्दा सी, ते एना ते ही स्लाइवेशन इस पावलोव नो देखके स्लाइवेशन आ गया, इस प्लेट भी कंडि narrator झेल सी, ते स्टेंट भी कंडिशन स्तिमलस बन गया, फूड प्लेट भी कंडिशन स्टिमलस बन गया, और प्यार चाप भी झेल स्तिमलस बन गया, क्योकि यह दखल दंदेसन हुण जो एक्सपैरिमेंट आ रहा है, उस विछ इना नूँ रिमूव करता जाएगा हुन देख देह हैं कि real experiment of classical conditioning by Pavlov